ओडीआई World Cup खेलना है Cricket 22 में, वो भी 2023 के Real Schedule के साथ। आ जाओ दिखा दूंगा कैसे खेलते हैं। तो बेसिकली गाइस टाइटल पढ़ लिया तुमने, ये ट्यूटोरियल कैसे खेलना है ODI World Cup 2023 Cricket 22 में एग्जैक्ट Real Schedule के साथ, India के मैचेस टू बी प्रिसाइज। तो आज मैं तुमको बताऊंगा कैसे खेलना है, teams डाउनलोड से लेके स्टेडियम से लेके किस ऑर्डर में डालना है ताकि India के सारे लीग स्टेज मैचेस एकदम रियल जैसे हो, एकदम सीरियल नंबर के साथ 1 2 3 ऐसे फर्स्ट मैच होगा ऑस्ट्रेलिया के साथ, सेकंड अफगानिस्तान वाला, ऐसे करके तो मैं पूरा दिखाने वाला हूँ तुमको एकदम बेस से। तो सबसे पहले आपको उसके लिए Cricket 22 चाहिए, चाहे कंसोल हो, PC हो, कहीं पे भी हो। और आपको उसके बाद जाना है यहाँ पे, मतलब होम स्क्रीन पे आओगे तो आपको सेटिंग जाना है, अब आपके जिससे होता हो सेटिंग्स जाना है। यहाँ पे जाके अगर आपको एकदम मेरे जैसे खेलना है बिना कोई दिक्कतों के साथ, तो रीसेट एकेडमी करके, और यहाँ पे मैं ये सब करके मैं रीसेट कर देता हूँ। ये करके आपको ये करना रीसेट सिलेक्टेड फीचर्स, तो आपको गेम में जितना भी डाटा लेकिन सब चला जाएगा। तो आप फिर देख लेना, अगर आपको कोई चीज़ आपने खुद से बनाई तो पहले अपलोड कर लेना अपने नाम से। और अपलोड कैसे करते हैं वो भी अगर जानना है तो यहाँ पे इसमें teams में जाना है, जो भी आपका, जैसे समझ लो कोई टीम है, कोई एक्स्ट्रा टीम होगी तुम्हारे पास, समझ लो ये न्यूजीलैंड है, इसको आपको बस यहाँ से शेयर करना है और ये आपकी आईडी पे अपलोड हो जाएगी। अब ये पता नहीं गेम के सर्वर, हाँ शेयर में कॉपी करोगे हो जाएगा शेयर, ठीक है। ये कर देना है आपको अगर आपको कोई डाटा चाहिए कि ना डिलीट हो तो। और बाकी यहाँ से रीसेट एकेडमी समझ गए, ये सेटिंग्स में जाके रीसेट कर देना ताकि तुम्हारा गेम एकदम फ्रेश हो जाएगा, जैसे एकदम नया नया रहता है तो बैट के स्टिकर सब में कुछ ग्लिच होगा नहीं मोस्टली। उसके बाद क्या करना है, सबसे पहला काम आपको टीमें डाउनलोड करनी है। तो basically what I do is, यहाँ पे मैं teams कर देता हूँ और इसमें सॉर्ट बाय डाउनलोड्स करता हूँ मैं, और इसके बाद इसको यहाँ पे सर्च कर देता हूँ मैं, अभी देखना आ जाएगा। तो ये आ गई ऐसी सारी teams, और यहाँ पे जो भी मोस्ट डाउनलोडेड है, इसमें अगर आप क्रिएटर से भी जाना चाहते हो तो वेश्वर यूथ हैं और हमारे अनमोल जोशी भाई भी हैं, जिसकी आपको teams चाहिए कर सकते हो डाउनलोड। लेकिन मैं ऐसे करता हूँ, फिर उसमें मैं देख लेता हूँ जिसकी मुझे जर्सी अच्छी लगी, प्लेयर फेसेस थोड़े अच्छे लगे तो मैं कर लेता हूँ। जैसे India की टीम जोशी भाई करी हुई मैंने, बाकी जो टीम आपको जोशी भाई की आईडी में ना मिला वो वेश्वर यूथ इनकी कर सकते हो, या फिर ऐसे करके भी कर सकते हो। मैंने इस बार तो ऐसे ही किया था। तो यहाँ से आप जैसे India कर ली, पाकिस्तान के लिए डाउनलोड, साउथ साउथ अफ्रीका कर ली, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, ऐसे करके आप एक एक करके यहाँ पे बस इन पे रख के, और हाँ ऑस्ट्रेलिया भी आपको कर लेनी है एक्स्ट्रा में, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड जो डिफॉल्ट teams है World Cup में शायद यही है, वो भी कर लेना। ये आपको बस एक ट्रायंगल या वाई दबाना है, क्विक डाउनलोड करना, तो बैट के स्टिकर्स का भी प्रॉब्लम हुआ नहीं था, बट अगर आपको हो रहा है तो फिर से एक बार रीसेट करके आना और इसके अंदर जाके वहाँ से डाउनलोड कर लेना। बट मेरे लिए तो क्विक डाउनलोड वर्क किया, वो आपको ट्राई करना पड़ेगा। तो यहाँ से सारी teams डाउनलोड कर लेना, और उसके बाद आपको Stadiums डाउनलोड करने हैं तो भी यहाँ पे मैं बता देता हूँ, यहाँ पे आपको करना है Stadiums पे, और यूज़र नेम में ये एस एस डाल देना। ये शिव भाई ने सारे Stadiums मोस्टली बना रखे हैं, कोई ना मिले तो फिर नाम से सर्च कर लेना। मैंने सब इनके से ही किया, शायद एक नहीं मिला था मुझे, आ, हिमा ये धर्मशाला नहीं मिला था, हाँ मैंने शायद कहीं और से डाउनलोड किया। तो ये एस एस डाल दिया, इनके सारे स्टेडियम आ गए हैं, सॉर्ट बाय डाउनलोड किया, 79 स्टेडियम आप देख सकते हैं। एन एम एस पे तो World Cup का फाइनल, पाकिस्तान वाला मैच सब हो रहा है, फिर अरुण जेटली पे भी मैच है अफगानिस्तान वाला। तो यहाँ से वो सारे जो भी स्टेडियम है World Cup में वो तुम लोग कर लेना देख के, वो भी अगर चाहिए तो लिस्ट में डिस्क्रिप्शन दे दूंगा या तुम लोग देख ही लोगे। तो ये हो गया, teams हो गई और तुम्हारे यहाँ पे Stadiums भी हो गए डाउनलोड, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आना है एक टॉर मतलब ये कंपटीशन बनाना है, यहाँ पे कंपटीशन डिजाइनर, ठीक है। मैंने इसमें बना रखा है World Cup 2023 के नाम से। तो आप यहाँ पे क्या करना, यहाँ पे जाना, ये न्यू कर देना, ठीक है। अब यहाँ पे ये न्यू करके बस यहाँ, मतलब न्यू करके वहाँ पे मैं दिखाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लो, एग्जैक्ट सेम चीज़ कॉपी कर लेना, न्यू करके नाम आपको जो दे देना है, फिर ये पूरा आप कॉपी कर लेना, इससे आपका एग्जैक्ट World Cup बन जाएगा जैसा अभी रियल में हो रहा है उसी हिसाब से। राउंड रॉबिन ही है, ईजी कुछ ज़्यादा है नहीं, सिंगल राउंड रॉबिन है, हर एक टीम बाकी नौ टीमों के साथ खेलेगी, ये है बेसिकली। यहाँ पे कुछ करना मत, ये सब सेव करके यहाँ से सेव कर दिया बस। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है कंपटीशन में, और यहाँ पे जाके इधर क्रिएट न्यू, और इसमें क्रिएट न्यू में ऊपर नहीं नीचे देखना, न्यू कस्टम मेंस कंपटीशन, इस पर क्लिक करना है। देन आपका यहाँ पे कहीं दिख जाएगा वो जो भी नाम रखा है आपने, वो अल्फाबेटिकल है इसमें शायद तक या पता नहीं जो भी है। तो मेरा जैसे ये रहा World Cup 23। अब मैं तुमको ऑर्डर का वो स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ किस ऑर्डर में तुमको टीम डालनी है, ताकि India के सारे Real Schedule के हिसाब से, मतलब एक एक करके सीरियल नंबर वाइज मैचेस हो, जैसे फर्स्ट मैच ऑस्ट्रेलिया, फिर अफगानिस्तान, फिर पाकिस्तान, ऐसे करके। बाकी स्टेडियम आप कहाँ सेट करोगे वही बता दूंगा मैं, रुक जाओ। तो गाइस आपको ये ऑर्डर में teams ऐड करनी है ताकि सारे India के मैचेस एकदम हो रियल की तरह, एक जैसे पहला मैच तुमको बताया India ऑस्ट्रेलिया, फिर India अफगानिस्तान, फिर India पाकिस्तान, और स्टेडियम में कैसे लगाना वो सब मैं बता रहा हूँ तुमको। तो यहाँ पे एक एक करके मैं टीम ऐड करूंगा, पाकिस्तान, साउथ अफ्रीका, बांग्लादेश, नीदरलैंड्स, ऐसे करके। यहाँ पे ये हो गया, क्लिक करके पाकिस्तान, फिर साउथ अफ्रीका, वो मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा है ताकि मेरे को वापस से ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन ना लगाना पड़े। South Africa, Bangladesh, Netherlands, India, Australia, मैं ये ऐड कर लेता हूँ। हाँ, एक और ये चीज़, जैसे ये अभी डिफॉल्ट टीम है तो आपको वो अलग से ऐड करनी है, तो यहाँ वाली करनी, कस्टम में जाके, यहाँ से मत करना, इंटरनेशनल नहीं, ये कस्टम में जाके ये ऑस्ट्रेलिया ऐड कर दी। और इसके बाद कौन सी, इसके बाद कस्टम ही थी, हाँ इंग्लैंड है, फिर ओके डबल स्किप हो गया, इंग्लैंड भी आपको यहाँ से ऐड करनी है जाके। और उसके बाद अफगानिस्तान, श्रीलंका, तो यही है कस्टम ही है। और लास्ट में जैसे न्यूजीलैंड भी मुझे एक ये टीम बहुत अच्छी लगी थी, ये शायद जोशी भाई या वेश्वर यूथ में से किसी होगी, देख लेना तुम लोग, वो थोड़ा पर्सनल प्रेफरेंस पे है। मैं खुद की teams भी थोड़े बहुत जो मेरे एडिट्स होते हैं प्लेयर्स के, थोड़ा रेटिंग को मैं अपने हिसाब से रियलिस्टिकली थोड़ा एडजस्ट करता हूँ, वो सब मैं खुद करके अपलोड करता था हमेशा, लेकिन अभी मुझे शायद अपलोड नहीं करने देता या गेम के सर्वर सही नहीं चलते, तो मैं अब ट्राई भी नहीं करता अपलोड करने का। तो आप इनके वर्जन डाउनलोड करके अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, क्योंकि वैसे भी credit goes to the creators, मैं तो खुद बनाता नहीं हूँ ज़्यादा, मैं खाली प्लेयर्स थोड़े बहुत एडिट करता हूँ। बस यहाँ पे आपको फिर कंटिन्यू करना है। और मैंने खेला था ये India से पूरा टूर्नामेंट, और ये India के लिए ही है परफेक्ट स्केड्यूल, बाकी teams का मुझे पता नहीं है होगा कि नहीं सही, क्योंकि मुझे तो India से खेलना था और मोस्टली लोग शायद उसके लिए ही मांग रहे हैं। तो ये India पे क्लिक करूंगा, प्लेयर्स टीम में मैं उसके बाद एक बार बैक जाके आऊँगा तो फर्स्ट राउंड के मैचेस सिमुलेट हो जाएंगे, सिर्फ India का मैच बाकी रहेगा। तो फर्स्ट मैच था India वर्सेस ऑस्ट्रेलिया। अब यहाँ पे आप बोलोगे स्टेडियम कैसे लगाना है, पहले राउंड देख लो सारे, India ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद India अफगानिस्तान, उसके बाद India पाकिस्तान वाला, ऐसे पूरा आप देख सकते हो, एकदम सही है जैसे रियल में हुआ था वैसे ही।
तो मैंने स्ट्रीम पे खेल भी लिया और वीडियोस भी अब इसकी आने ही वाली है। नेक्स्ट एपिसोड से मतलब फर्स्ट मैच आ जाएगा, ठीक है। ये वही सीरीज़ का फर्स्ट एपिसोड है वैसे, लेकिन मैच फर्स्ट नेक्स्ट एपिसोड में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं India से खेलूंगा और यहाँ पे जर्सी में आपको ये ओडीआई कर लेना है। इसमें अगर आपको वर्ल्ड कप की जर्सी चाहिए और आ, आ गई हो अभी कम्युनिटी में तो वो डाउनलोड कर लेना। मेरे मैंने जब खेला शुरू किया था तब नहीं आई थी, या फिर आपको भी एडजस्ट करना है तो आप जाके वर्ल्ड कप का लोगो डाउनलोड करके ये एडिडास का हटा के लगा सकते हो, बाकी ये भी हटा सकते हो, बाकी खाली India का नाम रहेगा और कोई लोगो नहीं। वो अपनी पर्सनल प्रेफरेंस है, मुझे फ़र्क पड़ता नहीं था तो मैंने इसमें ही खेल लिया। यहाँ से आपको लाइनअप लगा देनी है, वो अपने हिसाब से देख लेना। और हाँ, मैच सेटिंग्स यहाँ से आप स्टेडियम सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ डाउनलोड कर लोगे तो ये स्टिक को सीधा ऐसे करोगे तो यहाँ पे कस्टम आ जाएंगे सीधा। ये कस्टम में जो भी है, जैसे पहला मैच था, ये कहाँ पे था भाई पहला मैच तो मेरे को याद भी नहीं अच्छे से। हाँ, पहला मैच जहाँ भी था, मतलब जो भी है समझ लो, एम ए चिदम्बरम में था, हाँ, ऑस्ट्रेलिया के साथ एम ए चिदम्बरम था ना, चेन्नई, तो वहाँ पे लगा लिया। और दो बजे का स्टार्ट टाइम है India में, वन थर्टी शायद, तो उसके पास में दो दिख रहा है। और हाँ, डिफिकल्टी भी लोग पूछ रहे थे, मैं तुमको वो भी दिखा देता हूँ उसके लास्ट में, जिस पे मैंने पूरा वर्ल्ड कप खेला, बहुत अच्छा रहा। अब रिजल्ट क्या है वो आपको इस सीरीज के एंड में पता चलेगा, लेकिन मैं स्ट्रीम पे खेल चुका हूँ, स्ट्रीम वालों को पता होगा, लेकिन हो सके तो स्पॉइल ना ही करना, ठीक है। और पिच भी आप यहाँ पे फिर ग्राउंड के हिसाब से कर सकते हो, जैसे चिदम्बरम है तो स्पिनिंग ट्रैक रहेगा, तो मैं प्रेफर करता हूँ कि डस्टी पिच रख ली मैंने और मीडियम या सॉफ्ट रख ली थोड़े से क्रैक्स के साथ, तो वो आप कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। पिच वियर रेट थोड़ा फास्ट रखता हूँ मैं चेन्नई में, क्योंकि पिच एक इनिंग के बाद थोड़ी हो जाती है चेंज, नॉर्मल भी रख सकते हो, ये सब पर्सनल प्रेफरेंस पे। बस इसके बाद मैच लगा और खेलो, बस स्टार्ट करना है यार, हो गया एग्जैक्ट Schedule के साथ World Cup 2023 Cricket 22 में। अब मैं तुमको एक बार डिफिकल्टी दिखाता हूँ जिसपे मेरा वर्ल्ड कप बहुत रियलिस्टिक रहा, बहुत अच्छे अच्छे मैचेस हुए एंड अभी मुझे गेम खेलने में बहुत मजा आया इस डिफिकल्टी पे। तीनों दिखा दूंगा, बैटिंग, बॉलिंग और एआई, मतलब बॉलिंग तो कुछ चेंज है नहीं, फिजिक्स फिजिक्स में भी कुछ चेंज है नहीं। तो इस पर मैं खेला हूँ, ये लेजेंड डिफिकल्टी है एआई की, जो मैंने और ज़्यादा कर रखी, लेजेंड पे फिफ्टी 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 रहता है। तो मैंने स्ट्राइकर टाइमिंग फुल कर रखा है हंड्रेड और विकेट चांस ट्वेंटी है, जो बहुत कम है। विकेट्स तुमको बहुत कम मिलेगी, अगर तुमको लग रहा है बहुत कम मिल रही है तो यू कैन एडजस्ट ट्वेंटी फाइव या थर्टी पे भी खेल सकते हो विकेट चांस। मुझे ट्वेंटी फाइव थोड़ा ईजी लग रहा था तो मैंने ट्वेंटी कर दिया था, वो भी मिड टूर्नामेंट, जो अभी दे, जो स्ट्रीम पे देख चुके उनको पता है और जो वीडियो देखेंगे उनको पता चलेगा अभी। और रन रेट भी आप थोड़ा बहुत अपने हिसाब से कर सकते हैं, मेरे को एट्टी सही लगता है तो मैंने वो किया। मैं मतलब इन दोनों का कॉन्ट्रास्टिंग रखता हूँ, जैसे विकेट चांस ट्वेंटी है तो रन रेट एटी, विकेट चांस ट्वेंटी फाइव किया था मैंने तो रन रेट सेवेंटी फाइव कर दिया था, वो भी पर्सनल है, आप अपना थोड़ा ट्राई करके सीख सकते हो। अगर मेरे जैसा रखना है तो एग्जैक्ट ये करके खेल लेना, बहुत डिफिकल्ट पड़ेगा लेकिन इस पर वो मैं पहले ही बता देता हूँ। फिर बॉलिंग है अपनी हार्डेस्ट पे, नो चेंजेस here. उसके बाद बैटिंग में मैंने यहाँ पे जो भी मतलब ये एग्जैक्ट हार्डेस्ट ये सिर्फ एक परसेंट कम होगा हार्डेस्ट से, इसमें भी अनरियलिस्टिक एजेस लग रही है थोड़ी, लेकिन मुझे डिफिकल्ट पड़ रहा था तो मैं खेल लिया। अब फिर रिजल्ट में बता नहीं सकता अभी। हाँ, तो यहाँ पे देख लो, ये जो भी ज़ीरो और हंड्रेड से उनको मैंने फाइव और नाइन्टी फाइव कर दिया तो हंड्रेड ही रहने दिया है। ये जैसे अर्ली और लेट आई गेस जीरो जीरो रहता है, उसको फाइव फाइव किया, बाकी ये हंड्रेड है। एडवांस शॉट मैंने सिक्सटी फाइव से जगह ताकि थोड़ा वैरायटी ऑफ शॉट्स रहे स्ट्रीम पे, तो वो आप कर सकते हो। स्ट्राइकर स्किल बोनस भी मैंने फाइव रखा है क्योंकि मेरे हिसाब से अगर स्ट्राइकर की टाइमिंग अच्छी हो तो उसको बोनस मिलना चाहिए, और उसकी स्किल अच्छी है तो भी बोनस मिलना चाहिए। जैसे कोहली भाई की कवर ड्राइव स्किल अच्छी होगी तो उनको मिलना चाहिए कि थोड़ा ज़्यादा पाँच परसेंट ज़्यादा चांस रहेगा चौका जाए। ये यहाँ पे सब लिखा है, पढ़ सकते हो, मैं ये सब समझ के कर रहा था। और ये भी हार्डेस्ट वाला ही, हंड्रेड हंड्रेड तो सब हार्डेस्ट वाला ही है। और आइडियल इनपुट पावर बूस्ट भी मेरे हिसाब से आइडियल टाइम है, थोड़ा पावर बूस्ट मिलना चाहिए। पुअर पे पूरा ही पेनल्टी होनी चाहिए तो आप हंड्रेड कर सकते हो, मैंने नाइन्टी फाइव कर रखा है। पावर बूस्ट टाइमिंग विंडो मेरे हिसाब से टाइमिंग अगर सही है तो फिर थोड़ा पावर बूस्ट उसका भी मिलना चाहिए ताकि थोड़े बहुत सिक्स लगे, वरना बहुत अनरियलिस्टिक हो जाता है। छोटे छोटे स्टेडियम में खेलते नहीं अपन, सब अलग अलग स्टेडियम में खेलते हैं तो। फिर फुल टॉस के लिए भी थोड़ा सही होना चाहिए, तो ये शायद ट्वेंटी वन रहता है, मैंने ट्वेंटी सिक्स किया हुआ है। फिर ये जीरो रहता है, उसको फाइव किया हुआ है। ये सब चेक कर लेना थोड़ा बहुत। बेसिकली यही है, ये हंड्रेड है, वापस हार्डेस्ट वाला ही है। ये एग्रेसिव शॉट भी मैंने इसीलिए दिया है कि एग्रेसिव शॉट खेल रहे हैं तो उसमें रिस्क रहता है एज लगने का, तो थोड़ा रिवॉर्ड मिलेगी। पाँच रख लिया पावर बूस्ट। और ये दोनों का मुझे इतना कुछ मतलब ये बहुत ब्रोकन चीज़ है, मेरे को तो कुछ समझ ही नहीं पड़ा। मिस इनपुट इन्फ्लुएंस और मिस स्किल इन्फ्लुएंस, मतलब स्किल से क्या इन्फ्लुएंस होगा मिस का, मेरे को कुछ पता ही नहीं चला है। तो मैंने ट्राई कर दिया, कुछ इफेक्ट नहीं किया मेरे लिए गेम पे। तुमको पता है तो कर लेना, वरना ये मैंने सेट किया था, मेरे लिए सही वर्क किया, मैंने खेल लिया, ठीक है। फील्डिंग हार्डेस्ट पे है, फिजिक्स में सब कुछ हार्डेस्ट है, मतलब हार्डेस्ट ही है फिजिक्स। और उसमें मैंने खाली एक ये चेंज किया, पेस बॉलिंग विजुअल स्पीड हंड्रेड किया ताकि बॉल फास्ट आती हुई दिखे, वरना बहुत ऐसे फ्लोटी सी आती है बॉल अगर फिफ्टी पे रखोगे तो, और लगता भी नहीं कि फिर पेसर को खेल रहा हूँ। और इससे और डिफिकल्ट पड़ेगा क्योंकि अपना वो बॉल मार्कर डिस्प्ले टाइम है ना, वो ज़ीरो है। अब अगर आपको टफ पड़ता है तो उसको आप सेवेंटी फाइव कर सकते हो, या फिर इसको वन टू थ्री या फाइव पे भी खेल सकते हो हंड्रेड करके उसको। तो देख लेना ये आप थोड़ा अपने हिसाब से, मेरे जैसे खेलना है तो खेल सकते हो। मैं हार्डेस्ट पे भी खेल लेता हूँ, लेकिन वही फिर रेज होता है, अनरियलिस्टिक रहता है, इस वजह से मैंने ये बना रखी है, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो आई गेस समझ गए होगे। और बॉल क्वालिटी लोग बोलेंगे फिफ्टी क्यों रखी है, हंड्रेड पे एआई बहुत ज़्यादा स्टम्प टू स्टम्प बॉलिंग करता है, जिससे बहुत ज़्यादा रन लग रहे हैं, मेरे साथ ऐसा हो रहा था। और ज़ीरो भी मैंने ट्राई करके देखा तो उसमें भी कुछ ज़्यादा मेरे को डिफरेंस लगा नहीं। बेसिकली ये ब्रोकन है ये भी, तो मैंने फिफ्टी रहने दिया जो गेम का डिफॉल्ट है उस पर। सो आई गेस समझ गए हो गया यार, प्रॉपर वर्ल्ड कप एक प्रॉपर डिटेल्ड ट्यूटोरियल चाहिए था तुमको, वो मैंने बना दिया है। सो, अभी आएगी इसकी वीडियोस और वेडनेसडे जैसे फर्स्ट मैच है India ऑस्ट्रेलिया आने वाला, भाई बहुत मजा आएगा। So that's it for this video. Comment कर देना अगर आपको कुछ भी सीखने मिला है, कुछ भी मदद मिली, कुछ भी अच्छा लगा तो बता सकते हो कमेंट्स में। और बाकी इंस्टा ट्विटर पे फॉलो कर लो, Discord ज्वाइन कर लो। मैं तुमसे मिलता हूँ वेडनेसडे को दूसरी वीडियो में, और शायद इस वीक में एक स्ट्रीम हो, आई आई गेस मैं करियर मोड की एक स्ट्रीम करने वाला हूँ ट्राई। मैंने कम्युनिटी में पोल भी डाला, जाके वोट करना वहाँ पे क्या है। एक स्ट्रीम करूँगा, फिर सोचते हैं क्या करना है, ठीक है। चलो बाय बाय।